फ्रेंड्स, मैं हूँ किरण। मेरे YouTube channel Kiran Singh Vaishali में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ sabudane ka khir सिर्फ पाँच मिनट में। तो हमने लिया है सौ ग्राम साबूदाना। हमने महीन दाना लिया है। अगर आपके पास मोटा दाना या फिर महीन दाना जो भी हो उसे ले सकते हैं। एक बर्तन लिया है और साबूदाने को इसमें डालकर पहले हम इसे धो लेंगे। बाज़ार का साबूदाना है, इसलिए हम इसे धोकर ही बनाएंगे। साबूदाने को धोने के बाद हम इसमें डालेंगे जितना साबूदाना हो उससे आधे इंच ऊपर तक दूध। अगर आपके पास दूध कम हो तो पानी डालकर भी फूलने के लिए छोड़ सकती हैं। दूध डालकर हम इसे एक घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे। साबूदाना एक घंटे बाद इस तरह हो गया है, यह फूल गया है। इसे चुटकी पर हम मसल कर देख लेते हैं। देखिए चुटकी पर मसल रहा है। इस तरह से साबूदाना जल्दी पक जाता है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। हमने गैस को ऑन किया है और अब साबूदाने पकाने के लिए हम इसमें डालेंगे। हमने लिया है आधा लीटर दूध। आप पतला बनाना चाहते हो या गाढ़ा बनाना चाहते हो उस हिसाब से दूध ले लें। पहले गैस को हाई फ्लेम पर थोड़ी देर उबलने तक, साबूदाने को उबलने तक पका लेते हैं और फिर गैस को स्लो कर देंगे। साबूदाना जल्दी चिपकता है, इसलिए हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। दो मिनट पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे सौ ग्राम साबूदाना है तो पचास ग्राम चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। चीनी डालने के बाद बस दो मिनट और पका लेना है। साबूदाना बनकर पककर तैयार है। अब हम इसमें डालने ड्राई फ्रूट्स, पाँच छः काजू कटा हुआ, दो छुआरा कटा हुआ और थोड़ा सा नारियल कटा हुआ। साबूदाना पककर एकदम शीशे की तरह हो गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स को डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, ना हो तो भी खीर अच्छी बनती है।
अब हम इसे मिला लेंगे। अगर इस तरह का खीर आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। गैस को बंद करके हमने इसमें ढक्कन लगाकर थोड़ी देर छोड़ दिया है। अब हमारा sabudane ka khir बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। तो हमने एक कटोरी में इसे सर्व किया है। साबूदाना बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी बनी है। एक बार आप भी ट्राई करके देखें, बहुत अच्छी बनती है और जल्दी भी बन जाती है। अब हम इसमें कटे हुए बादाम और काजू से गार्निश करेंगे। तो तैयार है हमारे sabudane ka khir. एक बार आप भी बना कर देखें, इस तरीके से खीर बहुत ही टेस्टी बनती है। आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें एवं चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। कमेंट करके बताएँ खीर कैसी बनी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।